हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी रश्मि व्लॉग यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको बताऊंगी chamanpras बनाने का घर पे एकदम आसान तरीका, बिना शुगर के बिना गुड़ के आप chamanpras और हेल्दी chamanpras घर पे बना सकते हो। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। video हमारी अच्छी लगे तो लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।
तो दोस्तों chamanpras के मसाले के लिए मैंने देखिए लिए जीरा एक बड़ा चम्मच, एक बड़ा चम्मच इलायची, जो हरी इलायची होती है ना वो मेरे पास ऐसे कूट के रखी हुई थी तो वो ले रही हूँ। एक चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच लौंग, थोड़ी सी दालचीनी और तीन से चार तेज पत्ते। तो इसका हम सूखा मसाला तैयार कर लेते हैं। और ये मैंने धागे वाली मिश्री ली है, आप देख सकते हो ये धागे वाली मिश्री है। इसको हम तोड़ करके और इसका पाउडर बना लेते हैं। तो आधा केजी अगर आंवले हैं तो आधा केजी आपको मिश्री लेना होता है। तो आंवले की जितनी आपकी क्वांटिटी है उसी के अकॉर्डिंग आप मिश्री का यूज करें। मिश्री से आपका chamanpras ठंडा होगा, हेल्थ के लिए गुणाकारी होगा। तो चलिए ये दोनों हम पीस करके तैयार कर लेते हैं। ये मसाला पीस करके तैयार कर लिया है। ये मिश्री का पाउडर है, ये भीगी हुई किशमिश है, इसको भी हम पीस करके तैयार कर लेंगे। ये उबले हुए आंवले हैं, तो आंवले को मैंने बॉईल कर लिया है, तो इनको भी हम पीस करके तैयार कर लेते हैं। तो आंवले को और जो ये किशमिश है इनको हम पीस करके तैयार कर लेते हैं। इसके अंदर आप जो खजूर होते हैं, खारक होती है, वो भी डाल सकते हो। खारक आती है ना मार्केट के अंदर, तो वो भी आप इसके अंदर डाल सकते हो भिगो करके पीस करके।
तो सबसे पहले हम पैन में एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे और घी को थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे। जब तक हमारा घी मेल्ट हो जाता है तब तक हम आंवले और किशमिश को पीस करके तैयार कर लेते हैं। आंवले के अंदर से मैंने जो इसकी बीज होता है, जो गुठली होती है, वो निकाल दी है और आंवले को इस तरह से तोड़ लिया है। अब मैं इनको पीस करके इनका एक पेस्ट सा तैयार कर लेती हैं। तो इसके अंदर आपको पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है और अगर आप पानी डालना भी चाहो, ना पीसी जाए, तो जो आंवले को बॉईल करते इसमें पानी यूज किया था उसी आंवले का पानी ही यूज करना है और अदरवाइज़ कच्चे पानी का यूज नहीं करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने पीस करके तैयार कर लिया है। ये कुछ इस तरह का पीस करके तैयार हुआ है। तो चलिए अब हम इसे पैन के अंदर डाल देते हैं। तो जो सारा मसाला तैयार किया, आप चाहे तो इसको छान सकते हैं और बिना छाने भी इसको यूज किया जा सकता है। इससे ये दरदरा बनता है और अगर आप छान करके यूज करेंगे तो वो बिल्कुल एकदम चिकना सा पेस्ट हो जाता है।
तो मैंने पहली बार जब बनाया था छान करके, तो उसमें क्या मेरी सास को लगा कि इसके अंदर दाना दाना नहीं आ रहा है, ये थोड़ा एकदम से स्मूथ हो गया है। तो मैंने इसको है ना इस बार नहीं छान के लिया है, बिना छाने ही मैं इसको ऐसे ही यूज करें। इससे क्या होता है, जो किशमिश होती है ना, उसका खजूर होते हैं, उसका जो दाना दाना आता रहता है, खाने में टेस्टी लगता है, अच्छा लगता है। अब हम मिश्री का पाउडर और जो मसाला, सूखा मसाला मैंने पीस के तैयार किया था, वो भी इसके अंदर डाल देते हैं। तो ये हो गया मिश्री का पाउडर और chamanpras का मसाला। सभी को डाल करके अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद में हम इसको लगातार चलाते हुए लगभग 10 से 15 मिनट तक स्लो फ्लेम पे पकाएंगे। तो आपको पकाते समय ध्यान रखना है कि गैस का जो फ्लोम फ्लेम है वो बिल्कुल स्लो होना चाहिए। थोड़े से मैं केसर के धागे डाल देती हूँ। तो ये मैंने लगभग 8 से 10 केसर के धागे इसके अंदर डाल दिए हैं। इससे ये थोड़ा टेस्टी भी होगा और ये गर्म भी करता है। तो ये क्या है, सर्दियों में बहुत ही बढ़िया होता है और हमारे बुज़ुर्ग माँ बाप होते हैं, सास ससुर होते हैं, उनको हमें बना के देना चाहिए। और ख़ास तौर से ये घर पे बनाया हुआ chamanpras है तो बच्चे भी इसे खा सकते हैं। ये हेल्थ के लिए अच्छा होता है, दिमाग को बूस्ट करता है और याददाश्त को इम्प्रूव करता है, यानी तेज करता है बहुत ही ज़्यादा। तो इसलिए आप इसे घर पे बनाएं, बहुत ही कम खर्चे में घर पे हम इसे तैयार कर सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हो जैसे जैसे ये अच्छे से मिक्स होता जाएगा ना शुगर के, वो मिश्री के पाउडर के अंदर, तो इसका जो रंग है वो धीरे धीरे से चेंज होता जाएगा और ये बिल्कुल chamanpras के जैसा कलर भी आएगा और पक कर के भी बहुत बढ़िया घर का chamanpras तैयार हो जाएगा। तो आप देख सकते हो ये हल्का हल्का सा दानेदार है, ये इसलिए ये खाने में टेस्टी लगता है। और अगर आप इसे छान कर लेते हैं ना तो ये एकदम से स्मूथ बन जाता है। तो चलिए अब मैं इसे लगभग 5 से 7 मिनट तक तो ऐसे ही पकाऊंगी। उसके बाद में मैं आपको दिखाऊंगी कि ये किस तरह से जो गाढ़ा है वो हो जाता है। तभी आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है और इसका कलर भी प्रॉपरली चेंज होना शुरू हो गया है। ये देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आया है और देखिए शाइनिंग देखिए इसकी कितनी अच्छी आ जाती है। थोड़ा सा घी डालने से बहुत ही बढ़िया इसकी शाइनिंग आती है। बस इसका जो पानी है ना वो बिल्कुल से आंवले का जल जाना चाहिए। तो ये आप साल भर तक स्टोर करो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। और मैंने अपने बगीचे के आंवले से ये chamanpras बनाया है और परिवार के सभी लोगों के लिए मैंने सभी को ये डब्बा भर भर के सेंड किया है। सबको बहुत अच्छा लगा। आप भी बनाइएगा, आपको भी अच्छा लगेगा। बहुत ही कम खर्चे में घर पे बन जाता है।
तो इसको लगभग तीन से चार मिनट तक अभी मैं और पकाऊंगी, क्योंकि थोड़ा सा गाढ़ा कम हुआ है अभी। और अब आप देख सकते हो ये अच्छे से गाढ़ा हो चुका है, क्योंकि जब हम स्पेचुला से इसको चलाते हैं तब हमें पता चल जाता है कि ये प्रॉपर गाढ़ा हो गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। जैसे ये ठंडा होगा ना तो और गाढ़ा हो जाएगा। तो लीजिए दोस्तों, हमारा chamanpras बन कर के बिल्कुल से रेडी है। बहुत ही अच्छा बना है, टेस्ट में भी, कलर में भी और खाने में भी। तो आपको video कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और बहुत ही कम खर्चे में बनने वाला ये घरेलू chamanpras आप भी बनाइएगा अपने पूरे परिवार के लिए। आज की video देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। video अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।